अस्सलामुअलैकुम viewers, welcome to my YouTube channel. Viewers, आज की इस वीडियो में हम जिस टॉपिक को डिस्कस करेंगे वो टॉपिक है roots of equation. So video start करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। Roots ऑफ इक्वेशन मालूम करने के लिए हमें जिस फार्मूले की ज़रूरत होगी वो फार्मूला है minus b plus minus root b square minus four a c divided by two a. So guys, question अगर हम देखें तो यहाँ पे हमारे पास एक इक्वेशन दी हुई है y is equal to x square minus four x plus three. इस इक्वेशन के थ्रू गाइस हमें तीन चीज़ों को डिटरमाइन करना है जो कि हमारे इस क्वेश्चन में नीडेड होंगी। फर्स्ट हमें मालूम करना है parabola कि which way the parabola open, उसके बाद हमें vertex मालूम करनी है इस क्वेश्चन की, देन हमें roots मालूम करने हैं, मीन्स क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमें बनानी है इसकी। सो गाइज अब हम अपना क्वेश्चन प्रॉपर स्टार्ट करते हैं step by step. So guys अगर हम क्वेश्चन देखें फर्स्ट रिक्वायरमेंट, तो उसमें हमारे पास हमें मालूम करना है which way the parabola open. So guys parabola मालूम करने के लिए हमें जो हमारे पास इक्वेशन दी हुई होती है उसको देखना होता है। अब गाइस अगर हम यहाँ देखें तो जो एक, जो फर्स्ट हमारे पास इक्वेशन की जो भी वैल्यू होती है हम उससे parabola को upward या डाउनवर्ड कर रहे होते हैं, मालूम कर रहे होते हैं कि parabola कब upward होगा और कब डाउनवर्ड होगा। अगर ये वैल्यू अभी तो ये खैर एक्स स्क्वायर है, अगर इसके साथ इसके साथ हम अभी वन कंसीडर करेंगे क्योंकि इसके साथ कोई नंबर नहीं है, और अगर कोई नंबर होता तो हम उसके साथ नंबर ही कंसीडर कर रहे होते। सो गाइज अगर ये पूरी वैल्यू फर्स्ट वैल्यू अगर प्लस होगी तो हम parabola को upward कंसीडर करेंगे, अगर ये वैल्यू माइनस में होती तो हम parabola को डाउनवर्ड कंसीडर करते। लाइक like, अगर a ग्रेटर देन ज़ीरो होगा मीन्स कि हमारा a जो है वो वन के बराबर होगा, मीन्स पॉजिटिव वन होगा, सो parabola upward होगा। इसी के साथ अगर हम देखें अगर a लेस देन ज़ीरो होता है मीन्स के a माइनस वन होता है, सो parabola हमारा ऑटोमेटिकली डाउनवर्ड हो जाएगा, हम इसको डाउनवर्ड कंसीडर करेंगे। देन गाइस अगर अब हम अपने क्वेश्चन में देखें इक्वेशन में, तो हमारे पास पॉजिटिव की वैल्यू है, सो parabola हमारा upward ही कंसीडर होगा। सो, अभी पॉजिटिव है तो मैं यहाँ लिख देती हूँ फर्स्ट रिक्वायरमेंट जो है उसका आंसर कि a ग्रेटर देन ज़ीरो है मीन्स a हमारा वन के बराबर है, पॉजिटिव वन के, सो parabola open होगा इन upward. सो गाइस हमें सेकंड रिक्वायरमेंट जो मालूम करनी है वो है the vertex. Vertex मालूम करने के लिए गाइस हमारे पास तीन चीज़ों का होना ज़रूरी है, ए की वैल्यू, बी की वैल्यू एंड then सी की वैल्यू। ये तीन वैल्यूज़ हमें मालूम करना ज़रूरी है और हम ये तीन वैल्यूज़ मालूम करेंगे हमारे पास जो क्वेश्चन में इक्वेशन दी हुई है उससे। इस इक्वेशन को मैंने पीछे से कॉपी करा है नेक्स्ट पेज पे। Then हमारे पास ये इक्वेशन मेंशन है ऑलरेडी, इसके थ्रू हम वैल्यूज़ निकाल लेते हैं। अब अगर हमें एक ही वैल्यू चाहिए, फर्स्ट वैल्यू में हमारे पास कोई नंबर नहीं है, सो गाइज यहाँ पर हम वन सपोज कर लेंगे और ए की वैल्यू हम वन कंसीडर करेंगे। Then उसके बाद बी की वैल्यू हम माइनस फोर कंसीडर करेंगे एंड सी की वैल्यू हम थ्री यहाँ पर कंसीडर कर लेंगे। Then vertex मालूम करने के लिए हमारे पास दो चीज़ें मालूम करनी होती हैं और होना ज़रूरी है उन दो चीज़ों का, लाइक एक्स की वैल्यू फर्स्ट और सेकंड हमें वाई की वैल्यू रिक्वायर्ड होती है। एक्स की वैल्यू के लिए हम जो फार्मूला यूज़ करते हैं वो है माइनस बी टू ए और वाई की वैल्यू के लिए जो हम फार्मूला यूज़ कर रहे होते हैं वो है minus bracket B square minus four A C is equal four A divided by four A. So guys यहाँ मैंने क्वेश्चंस लिख लिए हैं। सो गाइज यहाँ दोनों फॉर्मूले मैंने लिख लिए हैं। अब हमने फाइनली इसको आगे प्रोसेस करना है। प्रोसेस कैसे हम करेंगे और सॉल्व कैसे करेंगे। माइनस की साइन गाइज मैंने ऐसे ही लगा दी है जैसे कि फॉर्मूले में लगी हुई है। बी की वैल्यू अगर मैं देखूं तो मेरे पास माइनस फोर है जो मैंने इधर लिख दी है। इसके अलावा टू फॉर्मूले का हमारे पास गिवन है और ए की वैल्यू वन है जो कि टू से मल्टीप्लाई होगी। Then उसके बाद गाइज अगर हम देखें तो ये माइनस इस माइनस से कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास जस्ट फोर बचेगा एंड टू वन ज़ार टू। उसके बाद हम इनको एक टेबल से कट आउट कर देंगे, टू वन ज़ार टू एंड टू टू ज़ार फोर। सो इस तरीके से एक्स की वैल्यू हमारे पास टू रिमेनिंग बच जाएगी। उसके बाद अगर हम y की वैल्यू देखें गाइस तो यहाँ पे मैं वैल्यूज पुट कर लेती हूँ। माइनस मैंने ऑलरेडी लिख दिया है फॉर्मूले का। Then b पर स्क्वायर है। अब अगर मैं देखूँ तो b की वैल्यू माइनस फोर है जो कि मैंने यहाँ लिख दी है एंड उस पर स्क्वायरिंग कर दी है। माइनस फोर फॉर्मूले का है। Then a की वैल्यू और c की वैल्यू फोर से मल्टीप्लाई होंगी। A की वैल्यू वन है हमारे पास एंड c की वैल्यू हमारे पास थ्री है जो कि मैंने यहाँ लिख ली है। Then four और a की वैल्यू हमारे पास वन है। अब इसको हम फर्दर सॉल्व कर लेते हैं। फर्दर सॉल्व करेंगे कैसे? अब अगर गाइस ये माइनस तो मैंने इस तरीके से लिख दिया है। Then यहाँ पर अगर हम देखें तो माइनस फोर पर स्क्वायर है, मीन्स माइनस फोर यहाँ पे हमारे पास टू टाइम लिखा हुआ है। सो हमने करना क्या है, यहाँ पे माइनस से माइनस कैंसिल कर देना है। फोर फोर ज़ा हमारे पास यहाँ सिक्सटीन की वैल्यू आ जाएगी।
देन माइनस की साइन फॉर्मूले की हमने लगा दी है, फोर वन ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। सो गाइज यहाँ ट्वेल्व हमने लिख दिया है। उसके बाद फोर वन ज़ा फोर, ये हमारे पास टोटल वैल्यूज़ आ गई हैं। अब अगर हम देखें इस, तो यहाँ पे हमारे पास जस्ट हमें माइनस करना है और उसके बाद हमने डिवाइड में फॉर्म को लिख देना है। लाइक माइनस सिक्सटीन में से जब हम ट्वेल्व को माइनस करेंगे तो हमारे पास फोर रिमेनिंग बचेगा और नीचे भी हमारे पास फोर ही वैल्यू है। उसके बाद ये एक टेबल से कट आउट हो सकती हैं, लाइक फोर वन ज़ा फोर एंड फोर वन ज़ा फोर। सो गाइज यहाँ पे हमारे पास y की वैल्यू का जो आंसर आएगा वो हमारे पास माइनस वन रिमेनिंग बचेगा, माइनस एंड वन। सो इस तरीके से हमने x एंड y की जो वैल्यूज़ हैं उनको हमने मालूम करा। x की वैल्यू हमारे पास टू आ रही है एंड y की वैल्यू माइनस वन हमारे पास आ रही है। सो ये हमारे vertex हैं, ये हमारे vertex हैं। अब हम इसकी थर्ड रिक्वायरमेंट को देख लेते हैं जिसमें हमें roots मालूम करनी है। सो गाइस थर्ड रिक्वायरमेंट पे हमें roots ऑफ द इक्वेशन मालूम करनी है और roots ऑफ द इक्वेशन मालूम करने के लिए भी हमारे पास a की वैल्यू, b की वैल्यू और c की वैल्यू का होना ज़रूरी है, जो कि हम vertex की तरह ही मालूम कर लेंगे। यहाँ पे हम वन सपोज कर लेंगे। सो a की वैल्यू हमारी वन हो जाएगी पॉजिटिव, b की वैल्यू हमारी माइनस फोर होगी एंड देन c की वैल्यू यहाँ पर हम थ्री कंसीडर करेंगे। Roots ऑफ द इक्वेशन के लिए जो फार्मूला हम यूज़ करते हैं वो फार्मूला है x is equal to minus b plus minus root b square minus four a c divided by two a. So guys अब हमारे पास ए बी सी की वैल्यूज़ आ चुकी हैं और फार्मूला भी हमने लिख लिया है। अब फार्मूले में मैं इन वैल्यूज़ को पुट कर लेती हूँ। माइनस फार्मूले का ही लिखा है मैंने। बी की वैल्यू अगर मैं देखूँ तो माइनस फोर में है, सो मैंने यहाँ इसको ब्रैकेट में माइनस फोर लिख दिया है। प्लस माइनस फार्मूले की ही साइंस मैंने लिखी हैं। बी स्क्वायर है, बी पर स्क्वायर है तो बी की वैल्यू माइनस फोर है। मैं यहाँ माइनस फोर पर स्क्वायरिंग कर रही हूँ। माइनस फोर, ए की वैल्यू मेरे पास वन है एंड देन सी की वैल्यू थ्री है जो कि मैंने यहाँ लिख ली है और डिवाइड की साइन लगाई है यहाँ पर मैंने। देन टू और ए की वैल्यू हमारे पास वन है जो कि यहाँ लिख ली है मैंने। अब गाइज इसको फर्दर सॉल्व कर लेते हैं। माइनस माइनस हमारे पास प्लस हो जाता है। सो गाइज यहाँ से माइनस की साइन ख़त्म हो जाएगी एंड पॉजिटिव वैल्यू हो जाएगी। प्लस माइनस इसी तरीके से यहाँ पर लिख दिया है मैंने। देन गाइज हमने यहाँ पे रूट वाली, रूट के अंदर जो वैल्यूज़ हैं उनको सॉल्व कर लेना है। माइनस फोर पर स्क्वायर है, सो माइनस फोर हमारे पास टू टाइम्स आ रहा है। यहाँ पे हमने माइनस से माइनस कैंसिल करा तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन हमारे पास हमने यहाँ मेंशन कर लिया है। माइनस फोर वन ज़ा फोर एंड फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। सो गाइज यहाँ मैंने ट्वेल्व लिख लिया है। उसके बाद अगर हम इसको मज़ीद सॉल्व करें देन टू वन ज़ा टू, आगे इसको हमने मज़ीद सॉल्व करना है। फोर प्लस माइनस की वैल्यूज़ मैंने ऐसे ही लिख ली हैं जो कि फॉर्मूले की हैं। उसके बाद अब अगर हम roots के अंदर वाली वैल्यूज़ को देखें तो एक पॉजिटिव वैल्यू है और एक माइनस की वैल्यू है, एक नेगेटिव वैल्यू है। सो प्लस माइनस माइनस सिक्सटीन में से जब ट्वेल्व मैंने माइनस करे सो मेरे पास यहाँ फोर रिमेनिंग आ गया और नीचे डिवाइड की वैल्यू हमारे पास टू ही रिमेनिंग बचेगी। अब गाइज हम यहाँ देख लेते हैं कि फोर का रूट निकल सकता है या नहीं निकल सकता। सो फोर का रूट अगर हम देखें तो यहाँ पे हमें मालूम हो सकता है। फोर का रूट होता है जब हम टू को टू से मल्टीप्लाई करते हैं, मीन्स टू टू ज़ा फोर। सो फोर का रूट यहाँ पे हमारे पास टू होगा। मैं यहाँ पे अब फोर की जगह पे टू लिख सकती हूँ। तो गाइज मैंने करना क्या है, x is equal to four plus minus root, क्योंकि फोर का टू है सो मैंने यहाँ रूट की जगह इस, इसकी वैल्यू लिख ली है टू और नीचे वाली वैल्यू को मैंने इसी तरीके से लिख लिया है टू। उसके बाद गाइस अब फर्दर हमें ये करना है कि क्योंकि ये पूरी roots हमारे पास निकल चुका है इस वैल्यू का, अब हमने इस पूरी वैल्यू को एक दफ़ा प्लस में लिखना है और एक दफ़ा हमने इस वैल्यू को माइनस में लिखना है ताकि हम इसको मज़ीद सॉल्व कर सकें। तो मैं इसको एक दफ़ा प्लस में लिख रही हूँ पूरी वैल्यू को और एक दफ़ा मैं इस वैल्यू को पूरी को माइनस में यहाँ लिख रही हूँ। तो मैंने यहाँ लिख दिया है। मज़ीद इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। प्लस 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 फोर में जब मैं टू प्लस करूँगी तो सिक्स आ जाएंगे एंड then to मैंने इधर इसी तरीके से लिख दिया है। प्लस माइनस माइनस फोर में से जब हमने टू माइनस करे तो हमारे पास टू रिमेनिंग बचा और यहाँ भी टू ही आ गया है। Then two one ज़ा टू एंड टू थ्री ज़ा सिक्स, टू वन ज़ा टू एंड टू वन ज़ा टू। सो अब अगर हम देखें तो यहाँ पे हमारे पास x की वैल्यू जो पॉजिटिव थी उसमें थ्री रिमेनिंग बच रही है और यहाँ पे हमारे पास वन रिमेनिंग बच रही है। सो गाइस यहाँ पे अगर हम देखें तो इस इक्वेशन के जो roots हमारे पास मालूम हो रहे हैं वो थ्री एंड वन हैं। सो यहाँ पे हमने roots भी मालूम कर लिए हैं। ये हमारा क्वेश्चन यहाँ पर एंड होता है। उम्मीद करती हूँ गाइस कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।